आपके पास vivo v40 या 40 सीरीज़ का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप wallpaper चेंज कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो wallpaper चेंज करने के लिए आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, दो तीन। एक तो स्क्रीन पे टच एंड होल्ड करके रखते हैं, wallpaper का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेंगे। दूसरा कि आप यहाँ पे थीम से भी चेंज कर सकते हैं, थीम का ऑप्शन है, थीम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे थीम आपकी कुछ इस टाइप से खुलती है। ठीक है, ये सिलेक्टेड पे रहता है। अभी मैंने फ़ॉन्ट चेंज करवाया था ना, तो इस वजह से तो ये रिकमेंडेड पे रहता है। और यहाँ पे आप wallpaper पे क्लिक कर लेंगे तो यहाँ पे अलग-अलग वॉलपेपर्स आपको मिल जाते हैं। तो जो wallpaper आपको पसंद आ रहा है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे, ओके। तो यहाँ पे परचेस नाउ का एक ऑप्शन है, अगर आपको परचेस करना है तो आप परचेस कर सकते हैं, प्रीव्यू इसका देख सकते हैं, लेकिन और इससे आप स्लाइड करके पोजीशन सेट करके सेट कर सकते हैं। लेकिन अगर फ्री ऑफ कॉस्ट चाहिए आपको तो आपको यहाँ पे सर्च पे जाना है, लिखना है फ्री। wallpaper के सेक्शन पे ही आपको रह के फ्री लिखना है। तो जो भी फ्री वाले हैं उसके नीचे फ्री लिखा हुआ आ जाता है, देख सकते हैं। इसके नीचे फ्री लिखा है तो ये वाला फ्री में अप्लाई हो जाएगा। ऐसे स्क्रॉल करके देख लेंगे, लोड हो रहा है, वेट कर लेंगे। तो चलो यही वाला एक बार देख लेते हैं कि अगर पसंद आ रहा है तो, या फिर ये। तो जो wallpaper पसंद आ रहा है उसे आप सेलेक्ट कर लेंगे। डाउनलोड का ऑप्शन आपको डायरेक्ट मिल जाता है और यहाँ पे अप्लाई का ऑप्शन मिल जाता है। अब इसका पोजीशन भी आप सेट करके इसको सेट कर सकते हैं। अप्लाई पे क्लिक कर लेंगे। अब lock screen पे सेट करना है, होम स्क्रीन पे या दोनों पे, तो मैं यहाँ पे सिर्फ lock screen के लिए इसको अप्लाई कर दूँगी। और भी आप यहाँ पे देख लेंगे, पसंद आ रहे हैं तो सेट कर लेंगे। lock screen पे हमारे चेंज हो गया। अब बात रही होम स्क्रीन की, तो यहाँ पे wallpaper सॉरी gallery से करते हैं। तो यहाँ पे gallery में से कोई भी फ़ोटो एक चूज़ कर लेते हैं। तो gallery में से कोई एक फ़ोटो आप सेट कर लेंगे। इस टाइप से थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा यूज़ सॉरी सेट एज। तो ऐसे करके आप देख लेंगे पोजीशन। इसके बाद होम स्क्रीन पे करना है तो ये वाला, lock screen पे करना है तो ये ऑप्शन, दोनों पे करना है तो ये ऑप्शन देख लेंगे। और अगर आप यहाँ पे होम स्क्रीन पे करते हैं ना तो आपको यहाँ पे ये वाइड वाला भी ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आपकी फ़ोटो ग्रुप में है या फिर ऐसे है लैंडस्केप, तो आप ये वाला कर लेंगे तो आपके और भी एरिया जो है कवर कर लेता है। ये चेक मार्क पे क्लिक करके मैं दिखा देती हूँ कैसा सेट होता है। तो देख सकते हैं ये ऐसे स्क्रॉल होता है दोनों पेजेस पे, ठीक है। तो इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।